धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
धाकड़ खबर में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। बार बार आपको स्वभाव के बारे में भी बताता रहता हूं अपने। मेरा अपना स्वभाव है कि जिस चीज़ में आपको महारत हासिल ना हो वहां हवा में तलवार नहीं चलानी चाहिए। यह अलग बात है कि आज जो भोंपू मीडिया है उसके जो पत्रकार हैं हर चीज़ में कूद कूद कर बातें करते रहते हैं, चाहे उनको ज्ञान हो या ना हो। ये बात कहते हुए मैं दलील आपके सामने रख सकता हूं कि अखबार का पत्रकार रहा हूं और अखबार में हर बीट के लिए अलग से पत्रकार होते हैं। जो रक्षा मंत्रालय देखता है वही रक्षा मंत्रालय के बारे में रिपोर्ट लिखता है, जो रेलवे देखता है वही रेलवे के बारे में रिपोर्ट लिखता है। ये नहीं कि क्राइम के पत्रकार जो है कि कुछ और खबरें करने लग जाएगा। रामलीला तो चल नहीं रही है देश में कि किसी दिन हनुमान की भूमिका करने वाला व्यक्ति नहीं आया तो किसी हलवाई को या पान की दुकान वाले को पकड़ लाए और उससे वहां पे रोल प्ले करा दिया। पत्रकारिता चल रही है ना, तो जर्नलिज्म में गंभीरता से आ, काम करना चाहिए। अब आप कहेंगे अपनी इतनी बातें सुना रहा है, मुद्दा तो बता है क्या? तो मुद्दा ये है कि राहुल गांधी कह रहे हैं कि रक्षा मंत्रालय का बजट नहीं बढ़ाया गया और उस दौर में ये बजट नहीं बढ़ाया गया है जबकि चाइना से बॉर्डर पे तनातनी है, पाकिस्तान से पहले ही तनातनी चल रही है और भी कई मोर्चों पर दिक्कतें दुश्वारियां पैदा हो रही हैं। और ये सरकार वो सरकार है जो रात दिन सेना के गीत गाती रहती है, उनके नाम पे वोट मांग के दूसरी बार सत्ता में आ चुके हैं। तो ऐसी सरकार ने किस तरह से रक्षा मंत्रालय का बजट घटाया है, इस पर बातचीत करने की कोशिश करेंगे। हालांकि जो मीडिया है और जो भाजपाई हैं वो दावा कर रहे हैं कि ना जी अट्ठारह फीसद बजट को बढ़ा दिया है। तो सच और झूठ हमें समझ में आता नहीं है। हमारे साथ एयरफोर्स के पूर्व ग्रुप कैप्टन रह चुके कृष्णकांत यानी के के जी जुड़ रहे हैं। उन्होंने इस मामले को लेकर दो तीन दिन तक खूब इधर उधर घिसा है और कुछ चीज़ें निकाल के लाए हैं आपके लिए। बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए।
Thank you thank you mister Akram.
मेरा पहला सवाल ये है कि भाजपाई और मीडिया कह रहा है कि अट्ठारह फीसद बढ़ा दिया, राहुल गांधी कह रहे हैं कि बजट घटा दिया, सच और झूठ कौन बोल रहा है आप बताइए सर।
बजट घटा नहीं है, बड़ा मामूली सा करीब एक से सवा प्रतिशत जो है परसेंट यदि ओवरऑल बजट को ले ले तो बढ़ा है, जो कि हमेशा होते रहा है, इसमें कोई नई बात नहीं है। जहां तक 18 परसेंट की बात है, डिफेंस आउटले या कैपिटल आउटले या कैपिटल एक्सपेंडिचर कहते हैं, यानी नए अस्त्र शस्त्र खरीदने के लिए जो कहा गया है उसमें 18 प्रतिशत की वृद्धि हुई है, जो पूरे बजट का एक छोटा सा हिस्सा है, लेकिन इसको हमें समझना चाहिए।
समझेंगे बाद में, लेकिन आपकी बातचीत से ये स्पष्ट अभी तक हो जाता है कि बजट बढ़ा है, तो क्या राहुल गांधी झूठ बोल रहे हैं?
नहीं, राहुल गांधी ठीक है। ओवरऑल बजट मैंने कहा अधिक से अधिक एक से सवा प्रतिशत बढ़ा है।
और उसमें जहां तक मैंने ढूंढने की कोशिश की कि इन्फ्लेशन का कितना परसेंट उसमें शामिल है, मैं ढूंढ नहीं पाया। यदि इन्फ्लेशन को ना जोड़ा गया हो तो एक्चुअल में कहें तो जीरो परसेंट या शायद ना भी, मतलब उससे कम ही हो गया।
कुल मिला के आप इस बजट को अगर एक रक्षा विशेषज्ञ के तौर पे देखें, क्योंकि खूब आप काम कर चुके हैं वहाँ पे, तो आप इस बजट से सेना के लिए क्या-क्या मिला है बता सकते हैं?
जी, पहले इस डिफेंस आउटले या जो खरीद, नई खरीदारी के लिए जो 18 प्रतिशत का दावा किया जा रहा है उसको हम समझ लें। आ, इसके पहले जो चीन के साथ हमारा स्टैंड ऑफ हुआ उसमें तकरीबन सरकार के ही हिसाब से बीस हजार करोड़ खर्च हो चुका है, ऑलरेडी खर्च चुका है, जो इसमें से चले जाएगा। दूसरे, अभी जो तनातनी के कारण जो हुआ है, एक वर्ड होता है आईएसआर, यानी इंटेलिजेंस सर्वेलेंस एंड रिकोनेसेंस।
जी। जी।
मतलब ये हम uh, दुश्मन के जो खेमा में जो हो रहा है उसके हम गतिविधियां जानने की जो कोशिश करते हैं उसमें भयानक खर्च आता है, खासकर एयरफोर्स और नेवी में, आर्मी में भी है।
जी। हम्म।
एयरफोर्स नेवी में इसलिए कि ये बॉर्डर से बाहर जाके करते हैं, हाई अल्टीट्यूड से या समुद्र में दूर जाके, और इसके लिए यह बहुत खर्चीला है।
हम्म। ठीक है। हम्म।
और इसमें अमेरिका और इसराइल की महारथी महारत है, और इसलिए आप समझ सकते हैं कि वह क्यों भारत पे इतने मेहरबान हो रहे हैं, क्योंकि उनमें इसमें डिफेंस इक्विपमेंट में जो मुनाफा है, जो नॉर्मल जो बिजनेस में होता है आठ सात परसेंट होता है, इसमें सौ प्रतिशत से ज्यादा है, बहुत ज्यादा है।
जी। जी।
तो इस ये यदि सब मिला लें और बाकी सब यदि बजट को छोड़ दे तो डिफेंस आउटले जो सरकार दावा कर रही है और हर जगह आपके भोपू मीडिया में आ रहा है कि अठारह प्रतिशत अठारह प्रतिशत हो गया, यह एक महज दिखावा है।
जी। जी।
अब बाकी सब पे आते हैं तो बाई एंड लार्ज वही है।
ठीक है।
इसमें सरकार ने ये बताना चाहिए था कि भाई हमारे पास बजट का कंस्ट्रेंट है, हमारे पास है ही नहीं, हम देंगे कहां से।
जी।
इन्होंने जो पिछले पांच छह साल में जो नेस्तानाबूद किया, शुरू के एक दो साल में दिखाते रहे कि जीडीपी बहुत बढ़ा, हालांकि उसमें भी धोख धोखेबाजी है, उसमें जो गणना का तरीका है हम उसमें छोड़ दें, उसमें ना जाए, मान लें कि जो सरकार ने जो कहा, और अभी भी सात प्रतिशत से अधिक हम माइनस में जा रहे हैं, तो इसमें देने में असमर्थ है।
जी। हम्म। जी।
तो ये ईमानदारी पूर्वक यदि हम जनता को बताते तो एक बात समझ में आती थी। तो राहुल गांधी ने जो कहा है, जो कि मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ शुरू में कि कैसे कह रहे हैं जबकि अठारह प्रतिशत का हुआ, और मैंने जहां भी देखने की कोशिश की हर जगह अठारह प्रतिशत की हो रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पूरी बजट जो है सो चार दशमलव सात आठ लाख करोड़, लाख करोड़ को जिसको ट्रिलियन कह सकते हैं हम, यदि हम अंग्रेजी में उसको कहने के करें, और ट्रिलियन पे आपको पुराना होगा कि जिसमें
हम्म। ठीक है। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
Five trillion economy, five trillion economy.
<laughs> जी, तो एक ट्रिलियन के ऊपर में एक के ऊपर दस के ऊपर बारह, मतलब एक के ऊपर दस शून्य बारह शून्य होते हैं, सॉरी।
जी।
और इसमें काफी हंगामा पीछे हुआ था और मजाक हुआ था, हम उसको छोड़ दे कांग्रेस वर्सेस भाजपा के नेताओं में। तो अब हम आ जाते हैं, तो इस चीज को यदि हम छोड़ दें, ये जो कैपिटल आउटले है जो कि एक दशमलव एक तीन लाख यानी करीब सवा लाख करोड़ जो इस सरकार ने किया है और जिसका ये बहुत भारी हिस्सा पहले ही खर्च कर चुके हैं और भारी हिस्सा जो है सो केवल रिकोनेसेंस और बाकी जमा करने में हो जाएगा, नई चीजें क्या खरीदेंगे उसमें नहीं जा रहा है।
जी। हम्म। जी। हम्म। जी।
तो बजट का ये एक बड़ी बड़ी चीज हुई।
ठीक है। हम्म।
दूसरा जो कहें इस इस डिफेंस बजट का, यदि आप मौका दें, यदि आपके पास प्रश्न नहीं है तो जो मैं बताऊं।
ये मौका मुझे आपको देना ही पड़ेगा क्योंकि मैं सवाल भी नहीं बना पाऊंगा आज।
नहीं जी ठीक है, तो मैं एक एक करके आता हूं।
<laughs> जी।
स्ट्रेटेजिक डिफेंस यानी आगे के लिए, भविष्य के लिए जो प्लानिंग है जो बहुत महत्वपूर्ण है, जो कि कांग्रेस के जमाने में चाहते ना चाहते हुए भी एक हो रहा था, एक बढ़ रहा था, इसको इन्होंने ध्वस्त किया।
जी। जी।
स्ट्रेटेजिक डिफेंस मतलब क्या हुआ, जैसे एटॉमिक एनर्जी, एटॉमिक पावर पे जो करने को होता है, स्पेस पे होता है, और हमारा इंडिजिनाइजेशन होता है, यानी हम खुद बनाते हैं।
हम्म।
कोई भी विश्व का ताकत जो है, हम कहें विश्व गुरु बनने कहें, वो दूसरों से अस्त्र शस्त्र खरीद के वह नहीं बन सकता है, क्योंकि हमें उसके ऊपर करना पड़ेगा।
ठीक है। जी। हम्म। हम्म।
एक छोटा सा जीपीएस ही ले ले, हालांकि अब जीपीएस पे हमारे हवाई जहाज और बाकी सब उस पर नहीं उड़ते, बहुत सारे मॉडर्न एडवांस मतलब टेक्नोलॉजी आ गए हैं नेविगेशन के लिए।
हम्म। जी।
लेकिन एक उदाहरण लेते हैं कि अमेरिका जो हमें जीपीएस देता है, जिसका हम इस्तेमाल करते हैं, उसके सैटेलाइट जो देते हैं, वह जानबूझ के हंड्रेड परसेंट डिग्रेड किया जाता है।
हम्म।
यानी मान लीजिए कि पांच मीटर, यानी करीब मान लीजिए पंद्रह से बीस फीट तक की जो गड़बड़ी होती थी, उसको जानबूझ के बढ़ा के वो हंड्रेड फीट में गड़बड़ी करते हैं।
हम्म। हम्म।
यदि हमारा मिसाइल इस्तेमाल उस जीपीएस को करे तो सौ फीट से अधिक के या उससे भी अधिक दो सौ फीट पे करेगा।
हम्म।
और वॉर के टाइम यदि अमेरिका आपको पसंद नहीं करता है तो हो सकता है आपके सर्विसेज ही बंद कर दे।
हम्म। हम्म।
तो हम कोई भी ताकत, खासकर भारत जैसे जो कि डिफेंस में विश्व का पांचवां बड़ा या अधिक से अधिक खर्च करने वाला है, हालांकि चीन का हम एक चौथाई ही खर्च करते हैं, अमेरिका रशिया ये सबको छोड़ दीजिए, तो हम जो है इसके आधार पर नहीं कर सकते।
जी। जी।
तो स्ट्रेटेजिक डिफेंस में कहें तो हम अपना बढ़ाएं, जैसे हमारा डीआरडीओ, इसकी हमने शायद चर्चा कभी की थी, या हमारा जो हमारे ऐसे जो क्षेत्र हैं जो कि इसमें कर रहे हैं, उस पे इस सरकार ने जीरो कर दिया, बढ़ा ही नहीं।
जी। हम्म। जी।
यह एक बहुत बड़ा आरोप है कि हमारे फौज को, जो कि हमारे जो हमारे चीफ हैं, जो हमारे सीडीएस हैं, उन लोगों से बात करना चाहिए था, जो हमारे रिटायर्ड लोग हैं जो जाके बैठते हैं और बहस करते हैं, मुंह फाड़ फाड़ के हल्ला करते हैं, उसको कम से कम इसमें कहना चाहिए था कि हमारे स्ट्रेटेजिक डिफेंस में भाई कुछ ध्यान दो, उस पर जीरो।
जी। हम्म। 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 ठीक है।
खबर ये है सर कि पेंशन का बजट घटा दिया गया है, तो क्या पेंशन का बजट घटाने से जो कहा जा रहा था कि वन रैंक वन पेंशन में इंक्रीमेंट होता रहेगा हिसाब वक्त वक्त के हिसाब से, तो बजट घटाने से क्या वो इंक्रीमेंट मिल पाएगा?
या ये एक अजीब सी बात है, मेरे पास जो डेटा है, पुराना जो बजट था एक दशमलव तीन तीन लाख करोड़ रुपए है ना, ये था, और इसको इन्होंने घटा के एक दशमलव एक पांच लाख करोड़ कर दिया।
जी।
ये जो इन्होंने घटाया है, इन्फ्लेशन को छोड़िए, मान लेते हैं इन्फ्लेशन जीरो है, तो ये कैसे करेंगे? मैं मजाक में ही अपने एक साथी से बात कर रहा था, फौजी से, कि क्या सरकार उम्मीद करती है कि हम लोग बुढ़े हो रहे हैं तब तक इतने लोग मर मरा जाएंगे तो हमारा पेंशन घट जाए।
जी। जी।
<laughs> या दूसरा ये है कि ये जो सर्विसेज जो बढ़ा रहे हैं कि सबको करना और पेंशन घटा रहे हैं, जो सीडीएस ने जो प्रपोज किया, इसकी हम चर्चा पहले कर चुके हैं, आज नहीं करेंगे।
जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो यदि वो चीज आता है तो उसके लागू होने में तो चार पांच साल लगेगा, लागू होने के बाद भी असर पड़ेगा।
जी।
तो ये जो घाटे का बजट है यहाँ इन्होंने किया है, ये इसने क्या चालाकी की है? बाय द वे हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने डिफेंस बजट को नहीं पढ़ा, वो कहा कि इसमें है आप देख लें, है ना।
जी। हम्म।
लोकसभा में उसको तकरीबन ना के बराबर पढ़ा, कहा गया उसका हिस्सा नहीं था, क्यों नहीं हिस्सा था भाई ये नहीं बताया गया, जो भी हो। और इस पे हमारे डिफेंस मिनिस्टर और बाकी लोग गदगद हो रहे हैं।
हम्म।
ओआरओपी तो छोड़ ही दीजिए, ओआरओपी साथी उसकी तो बात ही नहीं, वन रैंक वन पेंशन तो इन्होंने खत्म ही कर दिया, उसको घटाने की बात हो रही है।
हम्म। जी।
और ये कैसे मैनेज करेंगे?
हम्म।
डीए फ्रीज कर दिया है, ठीक है, डीए फ्रीज करने के बावजूद भी जो नए लोग रिटायर कर रहे हैं और मरने वालों की संख्या में कोई भारी इजाफा नहीं हो रहा है, तो ये कैसे करेंगे?
हम्म। जी। जी।
ये मेरे बूते की बाहर है, मैं नहीं समझ पा रहा हूं कैसे।
ठीक है, आप नहीं समझ पा रहे हैं कैसे करेंगे, लेकिन आपने एक बहुत बड़ा मुद्दा उठाया है और काश ये मुद्दा उस भोंपू मीडिया को उठाना चाहिए था जो रात दिन सेना के सम्मान के गीत गाता रहता है कि फाइनेंस मिनिस्टर ने यानी कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने डिफेंस के बजट को पढ़ने से ही इनकार कर दिया, कहा कि बस इतना ही बहुत है। लेकिन एक चीज़ को लेकर बड़ा हल्ला मचाया जा रहा है साहब, कहा जा रहा है कि सौ सैनिक स्कूल खोले जाएंगे पीपीपी मॉडल में।
जी, ये महत्वपूर्ण है। मैंने जब इसके अंदर में पढ़ा तो ये केंद्रीय सरकार जो है सो राज्य सरकार के मदद से करेगी, ये भी अच्छी बात है जो कि राज्यों के बीच में होगा, दोनों का खर्च होगा। लेकिन इसके साथ क्या है कि इसमें एनजीओज को दिए जाएंगे, इसमें प्राइवेट पार्टिसिपेशन दिया जाएगा, यानी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली।
जी।
ये डायरेक्टली है, जैसे टूर ऑफ ड्यूटी में जो तीन साल का जो हुआ था, जिसकी चर्चा हमने कभी की थी, उसमें RSS के की जनता जो है सो प्रवेश कर रही है, उसमें RSS का हाथ होगा, यह खुलेआम है।
जी। जी।
और यह जो है सरकार, आप बाकी जगह भी देख लीजिए, किसान आंदोलन हम उस पर चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन जिस तरीके से ये लोग कर रहे हैं, कभी मुस्लिम के खिलाफ, कभी सिख के खिलाफ, कभी दलित के खिलाफ, कभी साउथ इंडियन के खिलाफ।
जी।
जब वहां बाढ़ आया था तमिलनाडु और जो गड़बड़ हुआ था केरल में, इन्होंने कहा था तुम भगवान नहीं मानते इसलिए मरो। ये हम सब भारतीयों की इस तरह खंड खंड ये तोड़ रहे हैं, ये नहीं समझ पा रहे हैं, समझ के जानबूझ के कर रहे हैं, वह बात की बात है, लेकिन ये भारत को बर्बाद कर रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म।
और ये सैनिक स्कूल का, इस तरह के सौ सैनिक स्कूल का मैं बिल्कुल समर्थन नहीं करता।
क्या नुकसान होगा अगर RSS के लोग सैनिक स्कूल में आके घुस जाएंगे अपने एनजीओ के जरिए?
वहां भी भगवाकरण होगा, वहां भी हिंदू मुस्लिम होगा, वहां भी अपर कास्ट लोअर कास्ट होगा। जो आपके महाराष्ट्र में जो हंगामा हुआ, तभी तक भी हमारे कई वरिष्ठ साथी जो है से जेल के पीछे में है, जो को-, भीमे कोरेगांव जो हंगामा हुआ था है ना जाति को लेकर, तो जिस सेना के अंदर में जब जाति के आधार पे रेजिमेंटेशन जाति के आधार पर होने के बावजूद जाति भावना बिल्कुल नहीं थी, ना धार्मिक भावनाएं थी, कुछ भी नहीं था। अब ये इस चीज को शुरू कर रहे हैं, वहां की मोराल जो लड़ने की क्षमता है लड़ाई के समय में, क्यों एक दूसरे का साथ देंगे दोस्त? नहीं देंगे, बहुत खराब होगा। ये दुनिया के किसी भी देश में ऐसा नहीं किया जा रहा है जो भारत में हो रहा है।
ये बातचीत हुई रक्षा बजट को लेकर, लेकिन अभी दिल्ली में जो कुछ चल रहा है उसको लेकर भी एक सवाल बहुत, अ, तेजी से खड़ा हो रहा है और नेशनल ही नहीं इंटरनेशनल लेवल पे वो सवाल जा रहा है। 80 साल के रिटायर्ड फौजी गुरमुख सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया है गणतंत्र दिवस पर हुए बवाल के मामले में। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक 122 से ज्यादा किसानों को गिरफ्तार किया जा चुका है, उसी में गुरमुख सिंह का भी नाम है। तो इस मामले को लेकर आप तो पूर्व फौजियों का संगठन बना के, आ, आंदोलन करते हैं, तो ये गुरमुख सिंह जी के लिए आप लोग क्या कर रहे हैं? उनके परिवार के लोग तो पहुंच चुके हैं कोर्ट में। खैर
ये, ये सरकार के आने के बाद से पहली बार ऐसा हुआ कि जो लोग अपने आप को बिल्कुल सुरक्षित समझते थे, जैसे पत्रकार, पत्रकारिता करना एक चीज था कि खबर को हमारे पास पहुंचाते थे, वकील जो इन लोगों के लिए लड़ते थे, हैं?
जी।
और अब फौजियों के खिलाफ भी जो कि आपके साथ थे, इस सेना में थे, अब रिटायरमेंट के बाद से ये आंदोलन इसलिए आगे हैं कि इन्हीं का परिवार किसान जो है सो लड़ रहा है।
हम्म।
और ये खासकर पंजाब, हरियाणा, हिमाचल और दिल्ली के आसपास के राज्यों से जहां इन बहुतायत में जो आए हैं, ये जो शामिल हो रहे हैं, सरकार इनको दबाने की कोशिश कर रही है।
हम्म।
यह सरकार नहीं समझ पा रही है कि इन्हीं के रिश्तेदार, इन्हीं के भाई भतीजे बेटे अभी सर्विंग है, वह जवान है, वह आर्मी एयरफोर्स नेवी में है, और ऐसा करने से कितनी भयानक रूप से गड़बड़ कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
एक तो धर्म और जाति के नाम के पर जो जैसा मैंने भी पहले कहा तोड़ रहे हैं अंदर में, और इस आधार पे भी तोड़ रहे हैं।
जी।
यह हमारे फौज के लिए खासकर तब जबकि केवल पश्चिमी नहीं बल्कि उत्तरी बॉर्डर पे भी हमारे हमारा सीमा पे जो गड़बड़ियां जो हो रही है और जहां हम पिछड़ रहे हैं, बजट के रूप में देखें, तैयारी के रूप में देखें, अंतर्राष्ट्रीय स्थिति भी हमारी खराब हो रही है।
हम्म। जी।
और अंतर्राष्ट्रीय स्थिति जो श्री नरेंद्र मोदी ने विदेशों में घूम घूम कर जो बनाने की कोशिश की थी, इस किसान आंदोलन का जो पूरे विश्वीकरण हो चुका है और उसमें जो हमारी बेइज्जती हो रही है, यह कुल मिलाकर यह हमारे देश के लिए बहुत खराब चीज है।
जी। जी।
और कम से कम जो वेटरन्स हैं उनके साथ ही आगे ना करें, उनको तुरंत छोड़े और आगे से ये कहें कि भाई जो हुई है हमसे गलती हुई है।
हम्म। हम्म। ठीक है, आप कह रहे हैं कि आगे से ऐसा ना करें और अभी तक ये कहें कि जो हमारे से गलती होगी आगे नहीं होगी, लेकिन जो शंकाएं आपने व्यक्त की हैं कि पंजाब, हरियाणा, हिमाचल और दिल्ली एनसीआर में जो लोग रहते हैं उन्हीं के बच्चे जो हैं वो इस वक्त आर्मी में हैं, ऐसी ही शंका जब कैप्टन अमरिंदर सिंह जो पंजाब के मुख्यमंत्री हैं उन्होंने जताई तो मीडिया ने और भाजपा के लोगों ने कहा कि वो जो है विवादित बयान दे रहे हैं और वो ये कहना चाह रहे हैं कि सेना में जो इनके रिश्तेदार, इनके बच्चे हैं, उन पे इसका असर पड़ेगा जो पुलिस कार्रवाई कर रही है।
जो पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने कहा वो बहुत सही कहा और ये इनकी जो मर्जी है फौज के नाम पर जो कर रहे हैं चुनाव में वगैरह में, दिवाली में जाके बांट रहे हैं और खुद यूनिफॉर्म पहन के जो मजाक बना रहे हैं, केवल प्रधानमंत्री नहीं बाकी लोग भी कर रहे हैं, दिल्ली चुनाव में इन्होंने किया था तो वहां पे इनका अधिकार बनता है, बाकी लोग ना कहें।
जी।
लेकिन दुर्भाग्य यह है कि जो फौज के जो चीफ हैं, जो ऊपर के चीफ के अलावा भी जो एयर मार्शल, जनरल या एडमिरल्स वगैरह हैं, रियर वाइस एडमिरल जो उस, उसके समान के जो अधिकारी हैं, वो खामोश क्यों है? वो क्यों नहीं अंदर में आवाज उठा रहे हैं कि भाई जो ये बाहर में हो रहा है उसका असर हमारे जवानों पर पड़ रहा है और पड़ेगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ना पड़े। यदि पूरी समाज जो है सो उसको आपने नरक बना दिया है और ये कहें कि हम किनारे से फौजी जो है सो बड़े शुद्ध रहे, कोई असर नहीं पड़ेगा।
आपने सही कहा कि इसका असर पड़ेगा, वक्त रहते इस सरकार को होश में आना चाहिए, समझना चाहिए और जो तमाम चीज़ें ये भैंस की तरह लट से हाँकने पर तुली हुई है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस करने पर तुली हुई है, उससे बाज आना चाहिए। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया, फिर आपसे जुड़ने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद आपका।